नमस्कान, इस्टेट वेस निव्स में आपका स्वागत हैं, मैं हूं प्रादीमा साम, आईए वट्टे आज की तमाम ख़वरों की ओव कटिहार में डेंगू से बचाओ के लिए फौगिंग की जा रही है, नगर निगम के तरफ से फौगिंग मशीन के द्वारा तमाम इलाकों में लगातार फौगिंग की जा रही है, शिडिल के अनुसार फौगिंग कराने की जानकारी नगर आयुथ ने दी, उन्होंने कहा कि ज जोग था, इमके लिए साफ सफाई का धियान रखें। विशेश कर घर के आसपास पानी जमा नहीं होने दें। योग कि अक्सर ये बाते सामने आई हैं कि देंगू का मक्षर घर के अगल बगल के छोटे जगों में ही जमा होकर महमारी फैलाते हैं। इसलिए साफ सफाई के सा पानी जमा नहीं होने देना बेहत जरूरी है। बता दें कि कठिहार में अब तक डेंगू के दो मामले सामने आ चुके हैं। जिसको लेकर प्रशासनिक महकमे में हडगंप है। जी मुझे भी इस बात की जैनकारी मिली है। द То कि अपने हावी एक दो केसे कल के कल की की तीधि में structure हुए है। अर उसके लिए हम नगर परशासन की तरफ से साफ सफाई की बैवस्ता की जा रही पहले से कूलर वगारा में पानी वगारा जमा हुआ हो या ऐसा कुछ काफी दिनों तक नहीं रहने दे चौनकि इसे इसके डेंगू मच्छर के लारवा को पनपने में बहुत ज्यादा मदद मिलती है तो उनके सपोर्ट सिस्टम को जो भी रोप्ठाम की जा सकती है वो करने की हुनी चाहिए अगल फॉग बैवस्ता डेश डेली और हम लोग करा रहे हैं फती देन दो सिप्ट में सूबा में साम में हर एक जून में जा कर के और हमारा एक मैसीन जल्दी ही हो चालू हो जाएग उसके बाद भी हम और उसको मुल्किपलाई करेंगे और अधिक छेत्रों म YouTube चैनल को लाइब और सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद